haryana के जींद में महिला पुलिसकर्मियों ने एक बड़े सीनियर अफसर पर यौन उत्पीड़न करने के आरोप लगाए हैं और इस पूरे मामले को लेकर जांच जारी है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए haryana विधानसभा में डिप्टी स्पीकर और जींद के बीजेपी विधायक Krishan Lal Middha जी मौजूद हैं। सर, इस मामले में अब तक आपके पास क्या जानकारी है?
देखिए, मेरे पास इस मामले में ये जानकारी आई कि लेटर में मेरा नाम लिखा हुआ है। आ, मेरे पास जहाँ तक मुझे याद है, उषा नाम की बिटिया आई थी जिसकी कोई एसीआर का मामला था और इसके अंदर किसी और का नाम लिखा हुआ है, जो मुझे नहीं लगता कि मेरे पास वो आए हैं। और बाकी मुझे कुछ इसमें मतलब कुछ अलग सा ही महसूस हो रहा है, ऐसा लग नहीं रहा कि, क्योंकि जो सुनने में आ रहा है कि जिन लोगों के नाम है उन लोगों के नाम एक्चुअल में उस नाम से कोई व्यक्ति है ही नहीं, ऐसा जो सुनने में प्रतीत हो रहा है। बाकी जो बिटिया मेरे पास आई थी उसका नाम उषा था और उषा का शायद इस पूरे उसमें कोई जिक्र ही नहीं है।
उस चिट्ठी में कहा गया कि आपने उस महिला के लिए फ़ोन किया था उसकी एसीआर रिपोर्ट के लिए।
देखिए, अगर कोई मेरे पास आया तो मेरे संज्ञान में नहीं, उषा का भी मुझे इसलिए संज्ञान में आ रहा है, कल भी वो बिटिया मेरे पास आई थी जी कि आ, आपसे बात हुई थी और आप इस विषय पे इलेक्शन के बाद बात करेंगे, तो मैंने कहा जी ठीक है जी। तभी मुझे याद है कि उषा नाम की बिटिया मेरे पास पहले आई थी और मुझे नहीं लगता कि कोई दूसरा बच्चा मेरे पास ऐसा कोई बिटिया आई है कि मैंने किसी की सिफारिश की हो।
अच्छा सर, अ, मामला काफ़ी गंभीर है, सरकार इसको कैसे देख रही है? हर एंगल पे जांच हो रही है।
देखिए, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इन्वेस्टिगेशन में जो सच्चाई है वो सामने आ जाएगी, कोई इसमें विषय है ही नहीं।
लेकिन एक और चिट्ठी सर कल और सामने आई है, उस चिट्ठी में कहा गया कि जो अफसर हैं पहले इनको यहाँ से जींद जिले से बाहर भेजा जाए, तभी इस मामले में निष्पक्ष जांच हो सकती है।
देखिए, जो भी कार्रवाई है सरकार अपनी कार्रवाई करेगी, लेकिन अगर कोई शरारती तत्व इसमें इन्वॉल्व है तो उसके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी।
कभी कोई सर ऐसी महिला कांस्टेबल, क्योंकि आप विधायक रहे हैं यहाँ से, कभी आपके पास आई कोई ऐसी शिकायत लेकर?
मैं तो आपको बता ही रहा हूँ, मेरे पास इससे पहले ऐसी कोई शिकायत लेकर आज तक कोई भी बच्चा या कोई भी बिटिया हमारी नहीं आई। लेकिन जो मैंने जिक्र किया कि उषा नाम की बिटिया आई वो बिल्कुल सही है, लेकिन उसमें उषा नाम की किसी बिटिया का जिक्र या नाम भी नहीं है।
सर, जांच को लेकर अब तक आपके पास कोई जानकारी है कि जो जिन पुलिसकर्मियों के नाम उसमें लिखे हैं, आप कह रहे हैं कि वो उन, उन नाम की कोई महिला पुलिसकर्मी है ही नहीं?
जो मेरे सुनने में आया वो मैंने आपसे जिक्र किया है इस विषय पे, और मेरे पास और कोई सूचना नहीं है।
लेकिन आप सरकार की ओर से सर भरोसा दिलाते हैं कि इस मामले में दूध का दूध पानी का पानी होगा?
बिल्कुल, इसमें दूध का दूध और पानी का पानी होगा। अगर इसमें जो भी व्यक्ति इन्वॉल्व है उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी,
तमाम आरोपों की जांच होगी।
बिल्कुल बिल्कुल, जांच के लिए तो सरकार ने अपने आदेश जारी कर ही दिया, जांच चल भी रही है, जो भी जांच में क्लियर होगा वो पता लग जाएगा।
तो कृष्ण मिड्ढा स्थानीय विधायक हैं और haryana विधानसभा में डिप्टी स्पीकर है, वो कह रहे हैं कि पूरे मामले की जांच जारी है और उनका नाम भी चिट्ठी में लिखा गया था, जिसको लेकर वो कह रहे हैं कि जिस नाम की चर्चा उस चिट्ठी में की गई है उस नाम की कोई महिला पुलिसकर्मी उनके पास नहीं आई और एक महिला पुलिसकर्मी ने आकर उनके पास अपनी एसीआर रिपोर्ट को लेकर शिकायत की थी, उसके लिए उन्होंने फ़ोन ज़रूर किया था, लेकिन उस महिला का इस पूरे मामले से फ़िलहाल कोई लेना देना नहीं है और जल्द ही इस पूरे मामले में तमाम खुलासे होंगे कि इस पूरी आरोपों के पीछे की सच्चाई क्या है। जींद से कैमरामैन बीर सिंह के साथ मोहित मल्होत्रा, टीवी नाइन भारतवर्ष।